मुझे एक ऐड हो गया तो बस, जब तक वो मौजूद है वही मौजूद रहेगा। देखिए रिक्वायरमेंट आपकी हो सकती है, आप मल्टीपल ऐड करना चाहते हैं, आप सिंगल ऐड करना चाहते हैं। अभी मेरी रिक्वायरमेंट ये कहती है कि अगर एक ऐड हो गया है तो दोबारा ऐड नहीं करूंगा। मैंने कहा ठीक है सर, आइए चलते हैं। मैं लिसनर में आया और मैंने कहा कि भैया ये माई यूजर जो है, माई यूजर जो है, अगर ये ब्लैंक है, नल है, मैंने इसको नल कर दिया। मैंने कहा अगर ये नल है, if my user is equal to equal to null, अगर ये नल है तब तो ये सारा काम करो, नहीं तो मत करो, नहीं तो मत करो। चलिए एक बना दिया। अब ऐड पर क्लिक करूं तो अब कुछ कुछ नहीं करेगा ये, ठीक। लेकिन अब जब यहाँ बना ही दिया है एक, तो क्या ये इनपुट बॉक्स में मुझे इसको टाइप करने की इजाजत देना चाहिए है? मुझे लगा कि यार नहीं देना चाहिए, मुझे अब इसको यहाँ टाइप करने की इजाजत नहीं देना चाहिए, ताकि यूजर को दिखता तो रहे कि मैंने क्या लिखा था यहाँ पे। यहाँ आपने नाम चेंज कर दिया, यहाँ ये लिख दिया है, यहाँ नाम दूसरा दिख रहा है। मैंने कहा ठीक है, रोकते चलते हैं इसको साथ में। तो ये मैंने निकाला था वैल्यू इसकी प्रो यूजर से, ठीक। तो ये प्रो यूजर से मैं वैल्यू निकाल रहा हूँ, तो मैंने कहा pro user dot enable disable करके ये सब फ्लैग होते हैं इसके, disable is equal to true, hopefully काम हो जाएगा हमारा। यहां से निकाल ली वैल्यू, अभी मैं चेंज कर पा रहा हूँ, यानी ये डिसेबल अभी हुआ नहीं है, ठीक। देखते हैं डिसेबल्ड, देख लेता हूँ, डिसेबल्ड है शायद, हाँ ठीक है, खत्म। अब हम यहाँ पे कुछ भी नहीं टाइप कर पा रहे, आप देख रहे हैं इसको सेलेक्ट करने पर सेलेक्ट हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा। इसको डिसेबल्ड ट्रू कर दिया, इसको डिसेबल्ड ट्रू कर दिया है। साथ में ये ऐड यूजर पे क्लिक तो हो रहा है ना, बार बार क्लिक तो हो रहा है ना, तो मैं कह रहा हूँ क्लिक भी रोक दूं इसका, तो मैं इसको भी डिसेबल्ड ट्रू कर दूं, इसको भी डिसेबल्ड ट्रू कर दूं, जो ये मेरा ऐड बटन है जिसपे ये मैंने एक्शन लिसनर कॉल किया है, बटन यूजर डॉट ऐड, ठीक। तो पता कैसे चलेगा? पता ऐसे चलेगा कि मैं यहाँ पे एक अलर्ट लगा लेता हूँ, है ना। इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ पेज को, ये ऐड टारगेट, ये तो हाई आएगा, ठीक है, ये ऐड हो गया। अब ये चेंज नहीं हो रहा टेक्स्ट, लेकिन मैं जब भी इस पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये ऐड कॉल हो रहा है, ये कॉल हो रहा है। तो मैं कह रहा हूँ कि क्यों क्लिक करने दे रहा हूँ। मैंने कहा भैया जब इसको ट्रू कर रहे हो डिसेबल्ड, तो बटन डॉट यूजर को भी डिसेबल्ड को क्या करो, ट्रू कर दो, जब इतना ही आसान सा काम है तो। पेज रिफ्रेश कर लिया, एक टारगेट बनाया, पहली बार कॉल हुआ, ये कैड हो गया, ये नहीं हो रहा। पर अब मैं इस पे ऐड यूजर पे क्लिक करना चाहूँ तो आवाज जारी होगी, ठीक। अब नहीं क्लिक कर सकता, बाकी बटन पे क्लिक कर सकता हूँ, इस पे नहीं क्लिक कर सकता हूँ, ठीक। तो यानी कि इतना पार्ट तो मैंने बना लिया है, ठीक है। क्या क्या किया मैंने, एक डिव बनाई, उसकी एक क्लास सेट करी, उसकी एक आईडी सेट करी, उसके इनर HTML में मैंने इनपुट बॉक्स से वैल्यू उठा करके डाल दिया और डिसेबल कर दिया है इनको, क्योंकि अभी इनका यूज नहीं है हमारे पास, और इसको ले जाकर के रेड वाले ब्लॉक में ऐड कर दिया है। इतने तक का काम तो मुझे समझ में आ रहा है, ठीक। अब बारी है और एक्शन लिसनर की। क्यों? क्योंकि अब ये तो एक ये हाई हटा दे रहा हूं यहाँ से, समझ गए कि ये काम कर रहा है। तो इसी तरीके से, इसी तरीके से जैसे हमने ये ऐड यूजर का बनाया है, ऐसे ही, ऐसे ही हम डिलीट यूजर का बनाएंगे। हमने कहा चलो सर चलते हैं। हमने कहा btn dot delete user dot add event listener, same click function comma add की जगह मैंने कहा डिलीट यूजर टू प्रोजेक्ट, तो डिलीट यूजर फ्रॉम प्रोजेक्ट, ठीक। अब इसी नाम से मैं एक फंक्शन बना लूंगा। मैं यहां आया, मैंने कहा function delete user from project. क्या डिलीट करना है? जो ये माई यूजर बना हुआ है इसको डिलीट करना है। मैं यहां पर भी तो चेक कर लूंगा डिलीट करने से पहले कि भैया माई यूजर जो है वो नॉट इक्वल टू नल होना चाहिए। अगर नल है तो हम नहीं डिलीट कर सकते उसको। क्यों डिलीट करेंगे? जबरदस्ती नल पे डिलीट करेंगे तो एक्सेप्शन देगा ना, बोलेगा नल पॉइंटर एक्सेप्शन, नल को आप डिलीट नहीं कर सकते। मैंने कहा उसके बाद अगर ऐसा है तो माई यूजर को क्या करो, रिमूव कर दो। देखते हैं कैसा ये करता है मेरी बात मान करके या नहीं करता है। चलिए चलते हैं और रिफ्रेश करते हैं पेज को। यहाँ पर अजहर नाम से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं ये, और यहाँ डिलीट पे क्लिक करते हैं। अभी कुछ हुआ नहीं है। डिलीट यूजर फ्रॉम प्रोजेक्ट, ये कॉल होगा बटन डिलीट यूजर के ऐड इवेंट लिसनर पे ये कॉल होगा। पहले तो चेक कर लेता हूं कि ये कॉल हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैं यहाँ पर एक अलर्ट लगाऊंगा और देखूंगा पहले कि ये कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और उसके बाद देखूंगा कि अगर कॉल हो रहा है तो क्या दिक्कत हो रही है। कॉल तो हो रहा है लेकिन इसको ये रिमूव नहीं कर पा रहा है।
<clears throat> हाँ तो अब क्या करना है? चलिए देखता हूँ क्या गलती कर रहा हूँ। हो सकता है कि ये रिमूव एक फ़ंक्शन हो। चलाते हैं, रिफ्रेश करते हैं। मैंने बता रखा है कि मैं HTML के मामले में एक्सपर्ट नहीं हूँ, सो थोड़ा थोड़ा सा मिस्टेक एक्सपेक्ट करके चलेंगे। हाय हेलो बनाता हूँ और डिलीट करता हूँ, ये डिलीट हो गया, बेहतरीन। यानी ऐड और डिलीट काम कर रहा है, लेकिन अब ये डिलीट हो गया तब दूसरा बनाने देना है ना भाई, तो ये ऐड को और ये इनको दोनों को डिसेबल से बाहर निकाल लेता हूँ। यहाँ ऊपर मैंने डिसेबल ट्रू किया था इन दोनों को, ठीक। तो इस टाइम पे जब यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ तो रिमूव करने के बाद इन दोनों का डिसेबल क्या कर देना चाहिए मुझे, फॉल्स कर देना चाहिए, फॉल्स कर देना चाहिए। चलिए रिफ्रेश करके देखता हूँ, बन गया, डिलीट हो गया और फिर लिख पा रहा हूँ। लेकिन अब ये इसमें अगर वैल्यू लिखी रहेगी तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा ना, मतलब डिसेबल फॉल्स हो गया है बट इसकी वैल्यू, तो जब इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं तो इसकी वैल्यू को हम बदल भी सकते हैं। मैंने कहा pro user dot value is equal to, ऐसे ब्लैंक दे दूं तो क्या होगा, देखते रिफ्रेश करके बना लिया, डिलीट यूजर किया, ये वैल्यू चली गई। और अब यहाँ पे कुछ और लिख करके दूसरा बना सकता हूँ, लेकिन अभी दूसरा बना नहीं है, दूसरा बना नहीं है। क्यों नहीं बना? क्योंकि जब यहाँ आया होगा ये बनाने के लिए, उसने देखा my user is equal to equal to null है क्या, आपने उस ऑब्जेक्ट को तो रिमूव कर दिया था, उस ऑब्जेक्ट को तो रिमूव कर दिया था, बट उसकी वैल्यू नल नहीं की थी। तो मैंने कहा ठीक है, my user is equal to null कर दो। अब क्या होगा, जब इसको नल कर दूंगा, अब जब इसको बनाया, डिलीट किया और फिर बनाया तो फिर बनेगा, फिर डिलीट करूंगा तो फिर डिलीट होगा, फिर बनाऊंगा तो फिर बनेगा और फिर डिलीट करूंगा तो फिर, यानी कि बनाने और डिलीट करने का काम तो मेरा बेहतरीन चल रहा है। अब बारी आई मूव करने का काम। चलिए एक और चीज है, जब ये बनाने और डिलीट करने वाले में जैसे ऐड यूजर को हटा दे रहे हैं हम, ठीक ऐसे ही जब हम ऐड कर दे रहे हैं तभी हमको डिलीट की जरूरत है। अगर डिलीट कर चुके हैं तो डिलीट पे क्लिक नहीं होना चाहिए। मुझे क्या करना है, मैं तो इस चीज में अब एक्सपर्ट हो चुका हूँ। मैंने कहा ठीक है, ये मेरा जो बटन डिलीट है यहाँ पे मैं इसका डिसेबल्ड क्या करूंगा, ट्रू कर दूंगा। एक बार अगर डिलीट कर दिया है तो अब डिलीट पर क्लिक नहीं चाहिए। और जब ऐड करूंगा तो ऐड को और उसको क्या बोलते हैं कि इनपुट बॉक्स को ट्रू कर दूंगा और इसको फॉल्स कर दूंगा। चेक करता चलता हूं साथ में।
ऐड हो गया, डिलीट हो गया, ऐड हो गया, डिलीट हो गया। फंक्शनैलिटी अच्छी चल रही है, ठीक। तो ये दो पार्ट हमारे बन के तैयार है। अब हमें क्या करना है, मूव वाले पार्ट पे काम करना है, ठीक। तो चलिए मेरे साथ। और अब जो ये बाकी के चार बटन है इनके लिए ऐसे ही इवेंट लिसनर ऐड करना है और फंक्शंस ऐड करने हैं। पहले मैं यहाँ फंक्शन ऐड करूंगा, फंक्शन मूव टू रेड, कोई पैरामीटर नहीं है। ऐसी एक और फंक्शन ऐड करूंगा, मूव टू ग्रीन, एक और ऐसी फंक्शन ऐड करूंगा और एक और फंक्शन ऐसी ऐड करूंगा, move to red, move to green, move to blue और मूव टू येलो। चार फंक्शन बना लिए मैंने, ठीक, बेहतरीन। और मुझे पता है कि कैसे चेक करना है, अलर्ट लगा लगा करके, खैर अभी जरूरत नहीं है मुझे, पड़ेगी तो लगा लेंगे। और अब नीचे से यहाँ से मैं बटन उठाऊंगा, button move to red dot add event listener, click, click करने पर कौन सा फंक्शन कॉल करना है, move to red, btn underscore move to green dot add event listener, click पर मूव टू ग्रीन फंक्शन को कॉल कर दो। फिर मैंने कहा button move to blue dot add event listener, click करने पर किसको कॉल कर दो, मूव टू ब्लू को। और ऐसी लास्ट वाला लिख लेंगे, येलो वाला, move to yellow dot add event listener, click करने पर मूव टू येलो कॉल हो जाएगा। तो ये चारों कॉल होंगे, ठीक। मतलब अगर वेरिफिकेशन करना हो तो हम इनमें अलर्ट लगा लगा के चेक कर सकते हैं या डायरेक्ट करके भी देखता हूँ। तो हमने क्या करा था कि जब हमने इसको बनाया था तो रेड ब्लॉक में क्या किया था, अपेंड कर दिया था माई यूजर, ठीक। तो मूव टू रेड पर क्या करना है मुझे, मैंने कहा रेड ब्लॉक में अपेंड कर दूंगा मैं माई यूजर को। और एक बात, सेम तरीके से ग्रीन ब्लॉक में मैं अपेंड कर दूंगा माई यूजर को, सॉरी माई यूज़र को। इसी तरीके से आप कहेंगे मूव टू ब्लू तो मैं ब्लू ब्लॉक में अपेंड कर दूँगा माई यूज़र को। जब आप कहेंगे मूव टू येलो तो मैं येलो ब्लॉक में अपेंड कर दूँगा माई यूज़र को। साथ में एक और बात कि ये क्यों इनेबल्ड है, मूव क्यों कर पा रहा हूँ मैं, मतलब अगर मैं चाहूँ कि इनकी क्लिक मैं ब्लॉक कर दूँ तो मैं इनकी भी क्लिक ब्लॉक कर सकता हूँ, इनको भी मैं डिसेबल इनेबल कर सकता हूँ, तो जरूरत होगी तो वो भी काम कर लेंगे। अभी तो बेसिक बस ये इतना सा करके देखता हूँ। तो मान लीजिए कि मैंने अजहर बनाया, यहाँ पे एक यूजर ऐड किया, अब मैं दूसरा नहीं कर सकता। अब मैं इसको करूँ मूव टू ग्रीन, तो ये मूव कर जाना चाहिए कहाँ पे, ग्रीन में। मैं करूँ मूव टू येलो तो ये येलो में आ जाए, मूव टू ब्लू ब्लू में आ जाए, मूव टू रेड रेड में आ जाए, जो कि अभी नहीं हो रहा है। चलिए पहले तो कंसोल भी खोल लेता हूँ साथ में, दिखता रहना चाहिए, और डिलीट कर दिया मैंने इसको। तो अब पहले तो ये वेरीफाई कर लूँ साथ में कि ये कॉल हो रहा है कि नहीं। एक तो इनमें पैराम्स लिखा रह गया था, फंक्शन की सिग्नेचर नहीं मैच की। उसके अलावा मैं पहले इनमें अलर्ट लगा ले रहा हूँ, वेरीफाई ही कर लेता हूँ क्या ये कॉल हो रहे हैं कि नहीं। ये भी जरूरी है ना वेरीफाई हो जाना। हमेशा जब भी कोड करेंगे, कुछ बड़ा प्रोजेक्ट बनाएँगे, तो चंक्स में काम करिए, छोटे छोटे टुकड़े में काम करिए और देखते चलिए कि हाँ कहाँ तक पहुँच गई सक्सेस मेरी। मूव टू रेड कॉल हो रहा है, मूव टू ग्रीन कॉल हो रहा है, मूव टू ब्लू कॉल हो रहा है, मूव टू येलो कॉल हो रहा है। ठीक, बेहतरीन। अब मैंने यहाँ पे ये देख रहे होंगे नल आ रहा है अभी, ठीक। तो इस चीज को हमें हैंडल करना है अभी। ऐड यूजर किया मैंने, अब करा मूव टू ग्रीन, तो ये यूजर मेरा ग्रीन में मूव हो रहा है। मूव टू येलो, यूजर मेरा येलो मूव हो रहा है। मूव टू ब्लू, तो यूजर मेरा ब्लू में मूव हो रहा है। हो तो रहा है ये। चलते हैं वापस, ये अलर्ट हटा करके आता हूँ पहले तो मैं अपना सारा पहला काम करता हूँ अलर्ट हटाता हूँ। दूसरा काम मुझे क्या करना है कि if my user not equal to null, तभी मूव करूँगा जब मेरा यूजर नल नहीं होगा। इस बात का मुझे ख्याल रखना है कि ये नल नहीं होना चाहिए।
इसको वापस इसमें लगा देते हैं। सेम काम इसके साथ करता हूँ, येलो वाले के साथ। नल होगा तो ये काम नहीं होगा। रिफ्रेश कर लेता हूँ पेज को। अब अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो अभी कुछ वो जो नल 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 प्रिंट कर रहा था वो नहीं प्रिंट होगा। अब अगर मैं लिखूं यहाँ पे आकर्ष, मैं ऐड यूजर करूँ तो ये ऐड हो गया। मैं ये नीचे वाला पार्ट बंद कर रहा हूँ। मूव टू ग्रीन करूंगा तो यहाँ आएगा, मूव टू ब्लू करूंगा तो यहाँ जाएगा, मूव टू येलो में यहाँ आएगा, मूव टू रेड में वापस जाएगा। यानी ये अब हम कभी भी कहीं भी मूव कर सकते हैं और जब भी हमारा काम हो गया तो हम इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। डिस्ट्रॉय करने के बाद अब मैं नया बना सकता हूँ, ऐड यूजर करा, कहीं भी मूव कर सकता हूँ इसको और नया बना सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ। तो ये एक इंटरेक्टिव पेज बना करके हमने देख लिया है। होपफुली आपको पसंद आ रहा होगा। अब आगे आप क्या कर सकते हैं, आगे आप ये कर सकते हैं, अब आपका टारगेट है ये प्रोजेक्ट मैं ऐसा ही आ, कमिट कर दूंगा, आप में से जो भी इस पे काम करना चाहेगा एक तो पहले मुझे मेल कर देना, काम करना चाहते हैं, क्या क्या ऑप्शन है, करेंगे, जरूरत पड़ेगी तो मैं हेल्प करूंगा। टाइमर लगा सकते हैं, मतलब ये जो मैं मूव कर रहा हूँ रेड पे, ग्रीन पे, येलो पे, ये टाइमर लगा देंगे और रैंडमली नंबर जनरेट करते हुए कहीं भी मूव कर देंगे। और जो मैं ये डिलीट कर रहा हूँ यहाँ पे गेस कर दूंगा कि अगर मतलब ये चार बटन जो है ना, delete red, delete green, delete yellow, delete blue, ऐसे कर दूंगा कि अब आपको गेस करना है कि अगला वो किस कॉलम में जा रहा है। अगर आपने डिलीट येलो करा और अगला वो येलो कॉलम में आया तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। बट रैंडमली जनरेट हो रहा है तो आप ये नहीं कह सकते कि वो कहाँ जाने वाला है। यहाँ तो आपके कंट्रोल में है कि हमने कहा कि यहाँ हमने कुछ जनरेट किया और ऐड यूजर किया तो मैं कंट्रोल कर पा रहा हूँ कि मैं मूव टू येलो कर रहा हूँ, मैं मूव टू ब्लू कर रहा हूँ। बट अगर ये मेरे कंट्रोल में ना हो, रैंडमली हो रहा है, कभी भी कहीं भी मूव कर सकता है, तो अगला कहाँ मूव होगा ये आपको गेस करना है। तो आपने अगर यहाँ पे डिस्ट्रॉय डिस्ट्रॉय के चार बटन लगा दिए, आपने कहा डिस्ट्रॉय ग्रीन पर आपने क्लिक कर दिया, उस टाइम पे अगर ये ग्रीन में आया तो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो छोटा सा ऐसे गेम बना सकते हैं या और इसको बहुत ज्यादा अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ तक मेरा दिमाग था, आगे आपका भी चल सकता है, ठीक। तो ये था ऑप्शन और मेरी तरफ से ये प्रोजेक्ट भी हुआ कंप्लीट।